नमस्कार दोस्तों, मैं शशांक तिवारी pathshala रेलवे एग्जाम पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज 26 फरवरी 2021 की current affairs आप लोग की सुबह 7 बजे लग चुकी है। रोज की तरह सभी लोग कॉपी पेन लेकर बैठ जाएंगे, चाय को अपने साथ रखेंगे, लेकिन कोई भी चाय पिएगा नहीं। लेकिन इससे पहले आप लोग सारी current affairs को तैयार करेंगे। कहने का मतलब यह है कि सभी लोग मन लगा के current affairs को कॉपी पेन में लिखा भी करिए, क्योंकि बहुत सारे आपको यहाँ पर पॉइंट्स बताए जाते हैं। तो दोस्तों कुछ भी समय व्यतीत करने से पहले हम लोग अपने फटाफट क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन जो है, आज का पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने भारत के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में आरिफ मोहम्मद जी ने केरल में आपके डिजिटल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया है, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य में फूल प्रसंस्करण केंद्र, जिसको फ्लावर प्रोसेसिंग सेंटर कहते हैं, की स्थापना की गई है? नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में 2020 में भारत के शीर्ष व्यापार भागीदार बनने के लिए कौन सा देश अमेरिका से आगे निकल गया है? हाल ही में किस राज्य ने अपने सभी गांवों में मिशन लाल लकीर को मंजूरी दे दी है? हाल ही में AIIB ने असम पावर ट्रांसमिशन में सुधार के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? जिस तरीके से असम में दोस्तों निवेश कार्य हो रहे हैं और पावर ट्रांसमिशन और वहां पर ब्रिजेस एंड वहां डेवलपमेंट हो रहा है, ऐसे लग रहा है कि भारत का सबसे ज्यादा विकसित स्टेट होने वाला है असम। हाल ही में किसने राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष का कार्यभार संभाला है? नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस भारतीय को अमेरिका के एंटी करप्शन पुरस्कार, जो कि अभी हाल ही में ब्रिटेन सरकार ने शुरू किया था, वो पुरस्कार टोटल 12 लोगों को मिला है, जिनमें से किसी एक इंडियन लेडी को भी दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में international commission on large dams, जो कि आपका इकोल्ड कहा जाता है दोस्तों, ये पेरिस में स्थित एक संगठन है, मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन है, जो संगोष्ठी का उद्घाटन इस बार किसने किया है? नई दिल्ली में इसका संगोष्ठी हुई थी अभी। हाल ही में पूर्व कप्तान कपिल देव के बाद किस तेज बॉलर ने भारत के लिए 100 टेस्ट खेलने की उपलब्धि हासिल की है? दोस्तों दुनिया में भारत के टोटल 12 प्लेयर्स ऐसे हैं जो 100 टेस्ट खेल चुके हैं, 100 से ऊपर टेस्ट खेल चुके हैं। उनमें अभी हाल ही में कोई इंडिया का एक नया बॉलर शामिल हुआ है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में किस केंद्र शासित राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू की मंजूरी दे दी गई? मैं कल आप लोग को लास्ट में ही मैंने एक क्वेश्चन पढ़ाया था कि पौंडीचेरी में सरकार गिरी है तो वहां पर आपातकाल लागू किया जाएगा, ठीक है। और दोस्तों बस आज के आपके इतने ही क्वेश्चन है, टाइम को हम लोग वेस्ट नहीं करेंगे, सभी लोग क्लास को फटाफट शेयर करेंगे और हम लोग मन लगा के अपनी पढ़ाई करेंगे। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगा हुआ है और आंसर आप देंगे अब, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों हमारा क्या कह रहा है, हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने भारत के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया? दोस्तों ध्यान रखिएगा, हाल ही में जो सबसे ज्यादा विकास कार्य हुए वो एक स्टेट है केरल, जो अपनी खुद की ताकत से कर रहा है, और एक स्टेट है असम, जहां पर केंद्र सरकार भी बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर रही है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, केरल स्टेट की अगर बात करेंगे तो केरल स्टेट में अभी हाल ही में केरल स्टेट में मंगलपुरम, जिसकी टेक्नो सिटी बोली जाती है, मंगलपुरम शहर में अभी हाल ही में जो केरल की पहली, भारत की पहली जो डिजिटल यूनिवर्सिटी शुरू की गई, जिसको बोला गया दोस्तों Kerala university of digital sciences, ठीक है, Kerala university of digital sciences, इसकी स्थापना दोस्तों की जा रही है कहां पर? मंगलपुरम में, केरल में, ठीक है। ध्यान रखिए दोस्तों, मंगलपुरम को केरल में टेक्नो सिटी भी कहते हैं, जैसे कि गुजरात में अहमदाबाद को बोलते हैं, वैसे ही दोस्तों केरल में टेक्नो सिटी बोला जाता है किसको? मंगलपुरम को कहा जाता है। तो मंगलपुरम में दोस्तों Kerala university of digital sciences की स्थापना की जा रही है, जो कि भारत का पहला फर्स्ट डिजिटल यूनिवर्सिटी होगा, ठीक है, भारत की पहली फर्स्ट डिजिटल यूनिवर्सिटी होगी, जो कि कहां पर स्थापित हो रही है दोस्तों? केरल में स्थापित हो रही है, ठीक है। सभी क्लियर है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये कैसे स्थापित की जा रही है मैं आपको बता दूं, ये सिस्टम अपग्रेड किया गया है Indian Institute of Information Technology and Management जो केरल में है, उसको अपग्रेड करके इस यूनिवर्सिटी के रूप में डिफाइन किया जा रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, Indian Institute of Information and Technology, मैं आपको फिर बता दूं IIITM है, Indian Institute of Information Technology and Management को अपग्रेड किया गया है और इसको अपग्रेड करके आपकी Kerala University of Digital Sciences upgrade करके Kerala University of Digital Sciences की क्या की गई है, शुरुआत की जा रही है, ठीक है दोस्तों। ध्यान रखिएगा, ये जो Kerala University of Digital Sciences है, इसमें कई प्रकार के अलग अलग पार्ट्स बनाए गए हैं, जो कि आपके अलग अलग प्रकार के स्कूल इसमें स्थापित किए जाएंगे, जिसमें आपको मैं बता दूं दोस्तों, यहां पर आपका school of computer science, ध्यान रखिएगा school of computer science and engineering इसका एक पार्ट होगा, ठीक है। ऐसे करके दोस्तों इसके पार्ट बनाए गए हैं। स्कूल ऑफ डिजिटल स्कूल बोला जा रहा है, ठीक है, एक डिजिटल स्कूल इसमें बनाया जाएगा, ठीक है। इसके बाद इस यूनिवर्सिटी के अंदर जो पार्ट्स है दोस्तों, उसमें आपका electronic system and automation, electronic system and automation, electronic system and automation, ठीक है, ऑटोमेटेशन, ऐसे करके दोस्तों इसके अलग अलग पार्ट्स बनाए जाएंगे यूनिवर्सिटी में। जैसे कि इसके अलावा भी अगर देखेंगे तो एक इंफॉर्मेटिक्स स्कूल बनेगा और एक डिजिटल ह्यूमैनिटीज बनेगा। तो इस तरीके से आपके कई सारे इसके पार्ट्स बनाए जाएंगे जो कि किसके अंदर काम करेंगे दोस्तों, Kerala University of Digital Sciences के अधीन काम करेगा। तो ये आपकी जो schools, school of computer science and engineering, digital school, electronic system and automation, आपके जो टेक्नो जो आपका स्टार्ट किया जा रहा है कौन सा इंफॉर्मेटिक्स स्कूल, ये जो स्टार्ट किए जा रहे हैं ये सब आपके Kerala University of Digital Sciences के अधीन ही आएंगे, ठीक है दोस्तों। अगर केरल की बात करेंगे हम लोग तो केरल भारत का वो राज्य है जो कि बहुत तेजी से विकास की तरफ बढ़ा है और डिजिटली अपने आप को बहुत इंप्रूव कर रहा है। जैसे केरल में अभी हाल ही में कोविड-19 के समय में केरल में फाइबर ऑप्टिक्स व्यवस्था शुरू की गई, जिसके तहत केरल में हाल ही में केरल में पूरे केरल में वाईफाई सिस्टम क्या कर दिया गया दोस्तों, वाईफाई सिस्टम पूरे केरल में फ्री हो गया, ठीक है। अभी हाल ही में केरल में कोचीन से लेकर दोस्तों नेचुरल गैस पाइपलाइन शुरू की गई थी, जो कि gas authority of India limited ने शुरू की। मैं आपको कई बार बता चुका हूं, ये रिवीजन हो जाना चाहिए। आपका नेचुरल गैस, प्राकृतिक गैस की पाइपलाइन आपके कोची से मंगलौर यानी कि कर्नाटका तक छोड़ी जा रही है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर वन स्कूल वन IAS की योजना शुरू हुई थी। वन स्कूल वन IAS की योजना यानी कि जो गरीब बच्चे IAS बनना चाहते हैं, सिविल सर्विस में जाना चाहते हैं, उनको निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान शुरू किया गया था, ठीक है। अभी हाल ही में केरल में दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ, अल्लाह पूजा नाम का एक स्थान था जहां पर वहां पर आंदोलनों का, मजदूरी आंदोलनों के लिए, मजदूरों के आंदोलनों के लिए एक संग्रहालय भी बनाया जा रहा है, जो कि आपका केरल में ही बन रहा है, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, असम की बात करें तो यहाँ महाबाहु ब्रह्मपुत्र योजना चलाई गई है, जो कि नरेंद्र मोदी सरकार ने चलाई है, जिसके तहत आपका ड्रेनेज सिस्टम, आपका इनलैंड वाटर सिस्टम और वाटरवेज सिस्टम शुरू सही किए जा रहे हैं कहां पर, असम में। अभी हाल ही में दोस्तों आपको मैं बता दूं, असम में जो चाइना की एक एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक है, जो कि आपकी चाइना की बीजिंग की है, वो बैंक लगभग 304 मिलियन डॉलर खर्चा कर रही है असम स्टेट में वहां के पावर ट्रांसमिशन के लिए, ठीक है। तो असम का बहुत तेजी से दोस्तों विकास किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों, सभी लोग क्लास को शेयर कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस राज्य में फूल प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना की गई है? ध्यान से देखिएगा दोस्तों, कोविड-19 के समय में भले ही नुकसान हमारे पूरे देश पूरी दुनिया का हुआ, लेकिन दोस्तों एक फायदा भी हुआ। ये समझ में आया कि पूरी दुनिया में अगर ऐसी आपदा आएगी तो किसको किसको किस प्रकार के नुकसान हो सकते हैं और कौन कौन गलत तरीके से अपने फायदे का निकाल सकता है। दोस्तों यहाँ पर देखेंगे कोविड-19 के समय में जब पूरी दुनिया बंद हो गई तो जो लोग फूल की दुकान लगाते हैं, फूल की दुकान चलाते हैं, जो फूलों का काम करते हैं, उनके फूल दो तरीके से खराब होते हैं दोस्तों। एक तो या तो वो गल जाते हैं या फिर मार्केट गिरी हुई है या मार्केट नहीं चली और उनके फूल सूख गए, तो इससे उनका सीधा सीधा नुकसान होता है, वो अपने फूलों को ज्यादा दिन तक बचा नहीं पाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे क्या किया गया है, कर्नाटका गवर्नमेंट ने अभी क्या किया है दोस्तों, कर्नाटका गवर्नमेंट ने अभी एक नया सिस्टम निकाला है। कर्नाटका में फ्लावर प्रोसेसिंग सिस्टम शुरू किया गया है, ठीक है। जो कर्नाटका की दोस्तों राज्य बागवानी विभाग है, कर्नाटका का जो राज्य बागवानी विभाग है, ठीक है, जो हॉर्टिकल्चर विभाग है इनका, इनके इसको बागवानी को दोस्तों हॉर्टिकल्चर कहते हैं, हॉर्टिकल्चर विभाग जो है इनका, इस विभाग ने क्या किया दोस्तों, यहाँ पर आपके फूल प्रसंस्करण केंद्र यानी कि आपका फ्लावर प्रोसेसिंग सेंटर की स्थापना की बात कही है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये इसका उद्देश्य क्या है, ना बिके हुए फूल, जो फूल नहीं बिक सकते या जो गल गए हैं या मार्केट की वजह से जो खराब हो गए हैं फूल, उन फूलों को रीयूज किया जाएगा और अन्य उत्पादों में उनका प्रयोग किया जा सकता है। जैसे कि दोस्तों ना बिके हुए फूलों को विभिन्न उपयोगी उत्पादों में क्या करना, परिवर्तित करना, ये इनका उद्देश्य है, ठीक है। अनसोल्ड फ्लावर्स, अनसोल्ड मतलब जो बिके नहीं, अनसोल्ड फ्लावर्स का अन्य उत्पादों में प्रयोग, अन्य उत्पादों में प्रयोग। तो इस तरीके से जो फूल बेचने वाले लोग हैं दोस्तों, उनको कम से कम अपने तोड़े हुए फूल का या उगाए गए फूल का उनको क्या मिल जाएगा, उनको मेहनताना मिल जाएगा। तो इससे क्या होगा दोस्तों, इससे जो आपके बागवानी क्षेत्र के जो किसान हैं, जो फूलों को उगाते हैं, जिनके फूल मार्केट में खराब हो जाते हैं, तो वो लोग ये जो फूल प्रसंस्करण केंद्र है दोस्तों, आपका फ्लावर प्रोसेसिंग सेंटर है, यहां से किसान क्या कर सकते हैं, किसान प्रशिक्षण भी ले सकते हैं। वो यहाँ से प्रशिक्षण लेंगे कि कैसे अगर उनके फूल खराब हो जाते हैं तो वो किसानों को प्रशिक्षण दिया जाएगा कि कैसे वो अपने उत्पादों का अन्य तरीके से क्या कर सकते हैं, प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये है आपका ना बिके हुए फूलों को विभिन्न उत्पादों के रूप में अलग अलग तरीके से प्रयोग करना और किसानों की आय को क्या करना, उनकी आय को बचाना, आय को बचाना। दोस्तों संक्रमण के इस युग में मैं आपको एक बात बता दूं, दुनिया में ये नहीं समझ में आ रहा है कि दुनिया में हो क्या रहा है। एक साइड अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट ने किसानों का एक बहुत बड़ी विपत्ति पैदा कर दी है कि उनके लिए एमएसपी खत्म होने की बात आ रही है। वहीं पर दोस्तों दूसरी तरफ ये देखा जा रहा है कि उसी पंजाब राज्य में, पंजाब राज्य के जितने भी गांव हैं और भारत के पूरे सारे ही गांव 6.62 लाख जो विलेजेस है इंडिया में, उनको 2023-24 तक सारे जितने भी किसान हैं दोस्तों, उन सारे किसानों की जमीनों का पूरा रिटर्न डाटा रखा जाएगा और उनके डाटा उनके साथ रहेंगे ताकि उनकी जमीनों को हड़पा ना जाए। तो एक तरफ ऐसा लगता है दोस्तों गवर्नमेंट अपना साथ दे रही है किसानों का, और दूसरी तरफ ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट वहां पर किसानों के साथ क्या कर रही है, नुकसान कर रही है। ठीक है, तो दोस्तों ये भी किसानों की आय को बचाना और उनकी आय को बढ़ाने के लिए क्या किया गया है, यूज किया गया है। ठीक है, अब दोस्तों ये फ्लावर प्रोसेसिंग सेंटर जो खुलेगा ये किसकी मदद से खुलेगा, तो ध्यान रखिएगा international flower auction board जो शुरू हुआ है, ध्यान रखिएगा international flower auction board. दोस्तों ये जो बोर्ड है यही बोर्ड क्या करेगा, international flower auction board IFAB जो है ये दोस्तों स्टार्ट किया गया था 2002 में और ये दोस्तों बैंगलोर में ही बना हुआ है। तो इंटरनेशनल फ्लावर ऑक्शन बोर्ड जो बैंगलोर में है यही क्या करेगा, 2002 में जो स्थापित हुआ यही भारत कर्नाटका में फ्लावर प्रोसेसिंग सेंटर खोलेगा, जो कि किसानों को क्या देंगे, प्रशिक्षण देंगे, यानी उनको तैयार करेंगे, उनको ट्रेनिंग देंगे कि कैसे अपने फूल के उत्पादों को आप अन्य तरीके से प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, सभी का क्लियर है कि नहीं? तो सभी लोग क्लासों को क्या करेंगे, शेयर भी करेंगे और सभी लोग मन लगा के यहाँ पर पढ़ेंगे भी। ठीक है, सभी का क्लियर है कि नहीं है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, हाल ही में 2020 से भारत के शीर्ष व्यापार भागीदार बनने के लिए कौन सा देश अमेरिका को से आगे निकल गया? दोस्तों बड़ी विडंबना की बात है, जहां एक ओर देखा जाए देखा जाए तो चाइना से हमारे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल का विवाद चल रहा है सालों से, 1962 से आज तक हमारी चाइना से बिल्कुल सीधे कभी नहीं बनी है। उसकी तरफ दूसरी तरफ दोस्तों देखा जाए अभी हाल ही में 2020 में गलवान घाटी में हमारे 20 जवान शहीद हुए, जहां पर उनके 40-50 जवान उनके भी शहीद हुए। मतलब यहाँ पर लगातार थ्रेट्स आ रहे हैं, लगातार लड़ाइयां हो रही हैं, लगातार अरुणाचल प्रदेश में देखा जा रहा है कि वहां पर कॉलोनीज का निर्माण हो रहा है चाइना के द्वारा। लेकिन इसके बावजूद दोस्तों बड़ी विडंबना है कि 77.7 मिलियन डॉलर, 77.7 मिलियन डॉलर का व्यापार चाइना भारत से कर चुका है अभी तक 2020 में, 2020 में। तो दोस्तों ये एक बड़ी विडंबना है कि भारत से सबसे ज्यादा व्यापारी भागीदार जो बना है वो कौन है? चाइना है। इस समय चाइना नंबर 1 पे है भारत के साथ व्यापार करने में। सन 2020 में 77.7 मिलियन डॉलर का व्यापार इसने भारत से किया, व्यापार भारत से किया है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, अभी हाल ही में असम में मैंने आपको बताया एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर जो बैंक है वो चाइना की ही है, जो कि बीजिंग में बनी है, वो असम में 304 मिलियन डॉलर क्या कर रही है, खर्चा कर रही है। तो ये इससे दोस्तों लग रहा है एक तरफ हमारे युद्ध चल रहा है, दूसरी तरफ क्या हो रहा है, हम उन्हीं से व्यापार कर रहे हैं। चाइना ने अभी हाल ही में किसको पीछे किया है? अभी हाल ही में यूएसए को पीछे किया है। मैं आपको बता दूं यूएसए की बात करें तो यूएसए 2018 से लेकर 2020 तक, 2018 से लेकर 2019 तक भारत का नंबर 1 भागीदार रहा था, ठीक है, नंबर 1 भागीदार रहा है, ठीक है। लेकिन अभी हाल ही में 2020 जब कोविड-19 का समय चल रहा था उस समय दोस्तों यूएसए जो है वो यूएसए दूसरे नंबर पर आ गया है और चाइना दोस्तों पहले नंबर पर चला गया है, ठीक है। अगर यूएसए का देखा जाए तो इंडो यूएसए अगर व्यापार देखें, इंडो मतलब इंडिया, यूएसए मतलब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, इनका व्यापार देखें दोस्तों तो 75.9 मिलियन डॉलर है, ठीक है, जो कि लगभग 2-3 डॉलर कम है किससे, चाइना से। तो दोस्तों चाइना इस तरीके से अपने व्यापार को क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है। बहुत सारे देश चाइना की मजबूरी हो रहे हैं। अभी हाल ही में मैंने आपको कुछ दिन पहले ही बताया था कि यूरोपियन यूनियन जिससे सबसे ज्यादा व्यापार दोस्तों यूएसए का होता था, यूरोपियन यूनियन का भी फर्स्ट जो आपका व्यापारिक भागीदार है, जो आपका जो ट्रेड का पार्टनर है, वो इस समय कौन बन गया है, चाइना बन गया। आपको मैंने कुछ दिन पहले बताया था चाइना हर जगह पर यूएसए को पछाड़ रहा है और व्यापार में आगे निकल रहा है, ठीक है। ये यूएसए के लिए बहुत बुरी खबर है दोस्तों। अगर भारत का तीसरा व्यापारिक भागीदार देखा जाए तो भारत का तीसरा व्यापारिक भागीदार कौन है, यूएई है, यूनाइटेड अरब अमीरात है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। उसके बाद ईरान अगर हमारा व्यापारिक भागीदार देखा जाए तो दोस्तों ईरान हमारा 17वां व्यापारिक भागीदार है, 17th जो नंबर पे है वो कौन है, ईरान है दोस्तों, ठीक है। तो यूएई की बात अगर करेंगे तो अभी हाल ही में दोस्तों यूएई ने, यूनाइटेड अरब अमीरात ने अपना एक होप मिशन मंगल के लिए चलाया था, जो कि उनका पहले ही चांस में, मतलब पहले ही टेक ऑफ में उनका वो यान मंगल की श्रेणी में कक्षा में पहुंच गया था, ठीक है। तो ये आपका होप मिशन था जो यूएई का पास हुआ, ठीक है, क्लियर है सभी का। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्या कह रहा है, हाल ही में किस राज्य ने अपने सभी गांवों में मिशन लाल लकीर को क्या किया है, मंजूरी दी है? तो दोस्तों मिशन लाल लकीर ये है क्या, मैं आपको बता दूं, जैसा कि मैं अभी आपको बता रहा था कि लाल लकीर के बारे में, कि जहां एक और देखें कि पंजाब गवर्नमेंट के लिए ये लग रहा है कि पंजाब के राज्य के लोगों के लिए मंडियां बंद कर दी गई हैं और पंजाब में ये बवाल हुआ कि पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के किसान आंदोलन कर रहे हैं कि भारत सरकार ने यानी कि इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया हुआ है दोस्तों, इंडियन गवर्नमेंट ने एमएसपी को खत्म कर दिया है, ठीक है। वहीं दूसरी ओर आपको पता है क्या हो रहा है, दूसरी ओर पंजाब गवर्नमेंट ने ही अभी शुरू किया है कि पंजाब के गांवों के जो किसान हैं उनकी जो जमीन है उनको संपत्ति का अधिकार का फायदा मिलेगा और ये फायदा दिया जाएगा स्वामित्व स्कीम के तहत। ये दोस्तों जो स्वामित्व स्कीम है इसके तहत हर किसान के जमीन का, उसकी संपत्ति का ब्यौरा, डाटा पूरा उस स्कीम में लिखा जाएगा, जिससे कि ये पता चले कि किस किसान की जमीन कितनी है। तो एक तरफ किसानों के लिए अच्छा भी कर रहे हैं, एक तरफ क्या हो रहा है उनके साथ बुरा भी हो रहा है। तो यही योजना जो है दोस्तों कौन सी है, मिशन लाल लकीर। मिशन लाल लकीर दोस्तों कहाँ शुरू किया गया है, पंजाब में शुरू किया गया है, जहां के मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों, अमरिंदर सिंह जी है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपका जो पंजाब गवर्नमेंट ने जो किया है, जो पंजाब गवर्नमेंट शुरू कर रही है, जो पंजाब के जो गांव है दोस्तों, पंजाब के क्या है गांव है, उनको वहां के जो किसान है, ध्यान रखिएगा लाल लकीर क्या है, विलेजेस को या विलेजेस के किसानों को, विलेजेस के किसानों को अपना जो प्रॉपर्टी, जो राइट ऑफ प्रॉपर्टी है, जो राइट ऑफ प्रॉपर्टी यानी कि आपका जो संपत्ति का अधिकार है, इस अधिकार के तहत राइट ऑफ प्रॉपर्टी का लाभ उठाने का के लिए इसको क्या किया गया है, इस योजना को शुरू किया गया है, लाल लकीर। ध्यान रखिएगा दोस्तों, पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा, पंजाब की बैंक्स द्वारा, पंजाब के वित्तीय विभागों द्वारा जो भी योजनाओं में किसानों को शामिल किया जा रहा है उसके लिए संपत्ति के अधिकार को रिकॉर्ड करने के लिए एक योजना चलाई गई थी अभी, स्वामित्व, ठीक है। इसके आप फुल फॉर्म भी जान लीजिएगा, स्वामित्व स्कीम, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों क्या होगा, जो इनका राइट ऑफ प्रॉपर्टी है, संपत्ति का जो अधिकार है, इसको इस योजना में क्या किया जाएगा, रिकॉर्ड किया जाएगा। मतलब कि हर किसान की दोस्तों जो संपत्ति है उसको विद इन डाटा रिटर्न में रिकॉर्ड किया जाएगा, किसमें, स्वामित्व स्कीम में। और स्वामित्व स्कीम जो है दोस्तों, इसका उद्देश्य क्या है, इसका उद्देश्य है दोस्तों 2023-24 तक, 2023-24 तक, 2023-24 तक 6.62 लाख लाख जो विलेजेस है, विलेजेस के लोगों को 6.62 लाख विलेजेस के लोगों को क्या किया जाएगा, इस रिकॉर्ड में क्या किया जाएगा, शामिल किया जाएगा, ठीक है। तो ये इनका उद्देश्य है दोस्तों। अगर स्वामित्व योजना की बात करें तो स्वामित्व योजना जो है सर्वे ऑफ विलेजेस एंड, इसका जो फुल फॉर्म है दोस्तों, survey of villages and mapping with improvement technology, ठीक है, ध्यान रखिएगा, सर्वे ऑफ यानी कि सर्वेक्षण, survey of villages, survey of villages, survey of villages and mapping, survey of villages and mapping, and mapping यानी मापन करना, mapping with improvement, with improvement, improvement यानी आई इंप्रूवमेंट टेक्नोलॉजी, ठीक है, इंप्रूवमेंट टेक्नोलॉजी इन कौन से एरियाज दोस्तों, इन रूरल एरियाज, ठीक है, ग्रामीण क्षेत्रों में। तो ये दोस्तों आपका स्वामित्व का क्या है, फुल फॉर्म है, जो आपका survey of villages and mapping with improvement technology in rural areas इसको रखा गया है। इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों, इसका उद्देश्य है 2023-24 तक 6.62 लाख विलेजेस के लोगों को इस रिकॉर्ड में क्या किया जाएगा दोस्तों, शामिल किया जाएगा, ठीक है। ये आपका हो गया लाल लकीर योजना जो आपकी इस स्कीम के तहत आई है, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। पंजाब के जो मुख्यमंत्री जी हैं अमरिंदर सिंह जी, उन्होंने इस योजना को लागू करने के लिए लाल लकीर मिशन चलाया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, सभी लोग क्लास को शेयर भी करते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में AIIB ने असम पावर ट्रांसमिशन में सुधार के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो दोस्तों अभी मैंने आपको अभी अभी बताया था, एशियन इंटरनेशनल जो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर जो बैंक है वो दोस्तों किसकी है, चाइना की है। तो यहाँ पर आंसर कोई भी नहीं होगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये सिस्टम क्या है, ये चाइना का है, जिसको दोस्तों हम लोग क्या बोलते हैं, एशियन बैंक, इसको क्या बोलते हैं, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ठीक है, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ठीक है। और ये जो बैंक है दोस्तों, ध्यान रखिए, ये बैंक ज्यादा पुरानी नहीं है, इस बैंक को 2016 में ही स्थापित किया गया था और ये बैंक आपकी बीजिंग में है, बीजिंग मतलब कि दोस्तों चाइना में, ठीक है। और ये बैंक बीजिंग में स्थित है और इसके जो चीफ है जिन लिक्योन, ठीक है, ध्यान रखिएगा, जिन लिक्योन इसके क्या है दोस्तों, चीफ है, जिन लिक्योन इसके चीफ है। और इनके बारे में ध्यान रखिएगा, अभी हाल ही में भारत सरकार, इंडियन गवर्नमेंट और असम की गवर्नमेंट और AIIB के बीच में एक समझौता हुआ है।
ये समझौता दोस्तों 365 मिलियन डॉलर का है, 365 मिलियन डॉलर का है। लेकिन इनमें से जो AIIB है दोस्तों वो 304 मिलियन डॉलर क्या कर देगी खर्च। कहीं ना कहीं देखा जाए तो मैं आपको बताऊं, असम में किया जाने वाला चाइना के द्वारा ये इन्वेस्टमेंट साफ दिखा रहा है कि चाइना नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के मैटर में इंटरफेयर कर रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा 304 मिलियन डॉलर किसी ऐसे देश में खर्च करना जो देश आपका दुश्मन है, तो वहां पर यह बात साफ समझ में आती है कि Asian infrastructure investment bank government और असम गवर्नमेंट के साथ मिलकर ये क्या करने वाले हैं, ये आपके असम में पावर ट्रांसमिशन में सुधार के लिए इस तरीके की इन्वेस्टमेंट कार्य कर रहे हैं, ठीक है। सभी का क्लियर है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। ये जो घोषणा हुई अभी हाल ही में, ये घोषणा कल ही हुई थी, ये घोषणा 23 फरवरी 2021 को की गई। और ये जब घोषणा की गई दोस्तों तो इसके तहत जो बाकी का बचा यानी आपका जो 61 मिलियन डॉलर है वो असम की गवर्नमेंट देगी। ध्यान रखिएगा जो 61 मिलियन डॉलर है दोस्तों वो असम की गवर्नमेंट खुद खर्चा करेगी और बाकी का पैसा कौन देगा दोस्तों, बाकी का पैसा AIIB bank करेगी, ठीक है। क्लियर है दोस्तों। इनका उद्देश्य क्या है, इंट्रा स्टेट जो आपके असम के राज्य के अंदर intra state transmission system enhancement, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों ये जो प्रोजेक्ट शुरू किया गया है ये प्रोजेक्ट इसी के तहत है कि आपका असम में पावर ट्रांसमिशन में सुधार लाने के लिए ये मिशन आपका लाया गया है, ठीक है। क्लियर है सभी का, ध्यान रखिएगा दोस्तों। ये आपका जो नेटवर्क है इसमें नेटवर्क के तहत ये क्या करना चाहते हैं, सुधार जो आपके पावर ट्रांसमिशन का है, ठीक है। क्लियर है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, हाल ही में किसने राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष का पदभार संभाला है? तो दोस्तों ध्यान रखिएगा ये जो हमारा नेशनल कमीशन फॉर क्या है, हमारा नेशनल शेड्यूल कास्ट जो कमीशन है, national commission for schedule caste जो है दोस्तों ध्यान रखिएगा इसको बोलते हैं हम लोग क्या, NCSC। NCSC जो ये एक कमीशन है दोस्तों, इनके बारे में ध्यान रखिएगा, ये एक संवैधानिक इकाई है यानी कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। और ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है दोस्तों, ये बॉडी है ये social justice and empowerment ministry के अधीन आती है, यानी कि ये सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के अधीन आती है, ठीक है। ध्यान रखिएगा NCSC जो है ये सामाजिक न्याय यानी सोशल जस्टिस तथा अधिकारिता मंत्रालय के अधीन आती है, अधिकारिता मंत्रालय के अधीन आती है, ठीक है। ये इसके अधीन काम करती है, ठीक है। अभी जो सामाजिक न्याय तथा अधिकारिता मंत्रालय के जो मंत्री रह चुके हैं, ध्यान रखिएगा जो कि आपके मंत्री रह चुके हैं दोस्तों, और उन्हें ही क्या किया गया है, उन्हें ही जो कि आपके सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय है, इसी ने इस NCSC यानी national commission for scheduled caste क्या किया था, शुरू किया था। और अभी हाल ही में जो आपके विजय सांपला है, कौन है दोस्तों, विजय सांपला है, विजय सांपला को इसका क्या बनाया गया है, अध्यक्ष बनाया गया।
दोस्तों मैं आपको इनके बारे में बता दूं, ये विजय सांपला जी क्या रह चुके हैं, ये आपके सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के पूर्व राज्य मंत्री भी रह चुके हैं। ठीक है, ये पूर्व राज्य मंत्री भी रह चुके हैं इस मंत्रालय के, और ये मंत्रालय ही अपने अधीन रखता है NCSC को। दोस्तों ध्यान रखिएगा, शेड्यूल्ड ट्राइब से रिलेटेड जितने भी कमीशन होते हैं वो सब प्रेसिडेंट के हाथ में होते हैं और वो भी संवैधानिक इकाई में ही आते हैं, और ये भी आपका एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जो कि इस मंत्रालय के अधीन आती है। ये विजय सांपला जी जो कि पूर्व मंत्री रहे हैं इसी मंत्रालय के, इन्हें ही national commission for scheduled caste का क्या बनाया गया है, अध्यक्ष बनाया गया है। ठीक है, क्लियर है सभी का। ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर हम लोग NCSC की बात करेंगे तो मैं आपको बताऊं 14 नवंबर 2004 को इस संगठन का, इस आयोग का गठन किया गया था, जो कि संवैधानिक इकाई के रूप में इस मंत्रालय के नीचे लाया गया। क्लियर है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो विजय सांपला जी जो है, जो मंत्री रहे हैं 2014 से 2019, यानी कि नरेंद्र मोदी के या फिर आपके माननीय नरेंद्र मोदी जी के शासन में या फिर बीजेपी के गवर्नमेंट के शासन में शुरुआती जो उनका 5 साल का कार्यकाल था उसमें ये पूर्व मंत्री के रूप में यानी कि राज्य मंत्री के रूप में नियुक्त है। ठीक है, क्लियर है सभी का। तो ये हो गया दोस्तों विजय सांपला। राहुल सचदेवा और अनिल त्यागी के बारे में मैंने आप लोगों को कल ही बताया था, कल ही ये चीजें हम लोगों ने अपनी डिस्कस की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों, हाल ही में किस भारतीय को अमेरिका की एंटी करप्शन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, आपकी जो अंजलि भारद्वाज है, अंजलि भारद्वाज ये इंडियन सोशल वर्कर है, इंडियन सोशल वर्कर है। और इनके बारे में एक बात और ध्यान रखिएगा, ये इंडियन सोशल वर्कर होने के साथ साथ इन्होंने अपनी एक संगठन भी बनाया था, जिस संगठन का नाम सतर्क नागरिक संगठन रखा गया था, और ये आपका 2003 में स्थापित हुआ था। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ये फाउंडर रही है किसकी, SNS की। SNS को दोस्तों हिंदी में डिनोट किया गया है सतर्क नागरिक संगठन, सतर्क नागरिक संगठन। ये जो अंजलि भारद्वाज जी हैं, ये आपकी एक सोशल वर्कर भी हैं और सतर्क नागरिक संगठन की फाउंडर भी हैं, और ये संगठन स्थापित किया गया था दोस्तों 2003 में। 2003 में इस संगठन का क्या किया गया था, निर्माण। अभी हाल ही में अमेरिकन गवर्नमेंट ने अभी एक नया, हाल ही में एक नया ही पुरस्कार शुरू हुआ है, एंटी करप्शन पुरस्कार। जो आपका एंटी करप्शन पुरस्कार है, इसमें दोस्तों टोटल 12 लोग शामिल किए गए हैं, 12 लोगों को दिया गया है इंटरनेशनली, लेकिन इन 12 लोगों में एक महिला भी शामिल है, जिनमें आपकी कौन है दोस्तों, अंजलि भारद्वाज। ठीक है, तो ध्यान रखिए दोस्तों, अंजलि भारद्वाज अभी हाल ही में क्या हुई है, इंटरनेशनल एंटी करप्शन अवार्ड जो कि अमेरिका द्वारा दिया जाता है, उनके 12 लोगों में इनका भी नाम आया है। ठीक है, क्लियर है सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है दोस्तों, हाल ही में international commission on large dams, जिसको इकोल्ड कहते हैं, संगोष्ठी का उद्घाटन किसने किया? आपको मैं बता दूं दोस्तों, ये जो आपका इंटरनेशनल कमीशन है, जो international commission on large dams जो है, ये दोस्तों है तो पेरिस बेस्ड, ठीक है, ये पेरिस बेस्ड है, इंडिया बेस्ड नहीं है, ठीक है। लेकिन इसकी बैठक हर साल अलग अलग सदस्य देशों में के शहरों में होती है। तो international commission on large dams दोस्तों, ये स्थापित तो बहुत पुराना हुआ था, 1928 में इसकी स्थापना हुई थी पेरिस में। लेकिन अभी हाल ही में जो आपके शेखावत जी हैं, गजेंद्र शेखावत जी, जो कि जल मंत्रालय से संबंधित है, गजेंद्र सिंह शेखावत ने इसको 24 से 27 फरवरी के बीच 2021 के बीच इस बैठक का उद्घाटन दोस्तों किया था दिल्ली में। दिल्ली में इसको आयोजित कराया, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका क्या है, international commission on large dams की जो बैठक हुई है इस बार भारत में 24 से 27 फरवरी के बीच दिल्ली में आयोजित की गई है। और दोस्तों इसको किसने आयोजित किया है? इसको आयोजित कराया है किसने? भारत से गजेंद्र सिंह शेखावत ने। क्लियर है? अब ध्यान रखिएगा, मैं आपको इनके बारे में बता दूं, ये कौन है दोस्तों? ये जल शक्ति मंत्रालय के मंत्री हैं। जल शक्ति मंत्रालय, जैसे अभी मैंने आपको बताया भी था कि ये जल मंत्रालय से संबंधित है, जल शक्ति मंत्रालय से संबंधित है आपके कौन? आपके शेखावत जी, ठीक है दोस्तों। ये जो बैठक हुई, इस बैठक में इंटरनेशनल और नेशनल 300 डेलीगेट्स ने टेक पार्ट किया था। डेलीगेट्स मतलब यहाँ के जो आपके इस संगठन के अनुयायी हैं, उन लोगों ने भाग लिया। लगभग 300 लोगों ने, देशवासी और विदेशी मिलाकर उन लोगों ने भाग लिया। ये जो दोस्तों बैठक हुई है, इस बैठक को आयोजित किया है सेंट्रल वाटर कमीशन ने। सेंट्रल वाटर कमीशन की बात करें दोस्तों तो ये भारत में स्थापित हुआ था 1945 में, ठीक है। सेंट्रल वाटर कमीशन जिसको हम लोग CWC कहते हैं, central water commission राष्ट्रीय जल आयोग की स्थापना दोस्तों 1945 में हुई थी भारत में, ठीक है। तो इनके द्वारा क्या किया जा रहा है, इनके द्वारा इसको आयोजित किया गया है जो आपका ये बैठक हुई है, ठीक है। क्लियर है कि नहीं है? तो ये आपका सेंट्रल वाटर कमीशन ने इसकी बैठक करवाया है और इसके तहत आपका एक प्रोजेक्ट भी है जिसको बोलते हैं दोस्तों national hydrology project. National hydrology project जो कि आपका पानी जल जो आपका चलित जल है उसकी स्वच्छता से रिलेटेड है। तो नेशनल हाइड्रोलॉजी प्रोजेक्ट जो कि 2016 में स्थापित हुआ था, ये भी इसका संचालन कर रहा है, ठीक है। इस बैठक में नेशनल हाइड्रोलॉजी प्रोजेक्ट को भी क्या किया गया है, शामिल किया गया है, जो कि 2016 में शुरू की गई थी, ठीक है। क्लियर है सभी का? चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपने आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, हाल ही में पूर्व कप्तान कपिल देव के बाद किस तेज बॉलर ने भारत के लिए 100 टेस्ट खेलने की उपलब्धि ली है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर केवल बॉलर्स की बात करें तो केवल बॉलर्स में भारत के दो ही बॉलर हैं जिन्होंने 100 टेस्ट खेले हैं। एक कपिल देव है जो पूर्व कप्तान रह चुके हैं, 1983 में हमारी भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान भी थे जब हमारी इंडियन टीम वर्ल्ड कप जीती थी और वेस्ट इंडीज से जीती थी। ध्यान रखिएगा दूसरे बॉलर बने हैं ईशांत शर्मा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर आंसर क्या है, ईशांत शर्मा है।
First of all Kapil Dev थे, ठीक है, कपिल देव है। उसके बाद आपके दूसरे कौन से हो गए, ईशांत शर्मा। तो ये दूसरे ही बॉलर है जबकि ईशांत शर्मा है जो कि आपके 100 टेस्ट खेल चुके हैं। दोस्तों वनडे की बात नहीं हो रही है, 100 टेस्ट मैचेस की बात हो रही है। जो अभी हाल ही में इंग्लैंड से जो टेस्ट मैच हो रहे हैं, जो तीसरा टेस्ट मैच अभी शुरू हुआ, उस तीसरे टेस्ट मैच को 100वां टेस्ट माना गया किसका, ईशांत शर्मा का। अगर दोस्तों टोटल इंडियंस की बात की जाए तो टोटल इंडियन प्लेयर्स की बात की जाए तो इंडिया के टोटल 12 प्लेयर ऐसे हैं जो 100 से ज्यादा मैचेस खेल चुके हैं या 100 मैचेस खेल चुके हैं। दोस्तों इसमें अगर सबसे ज्यादा देखेंगे तो वर्ल्ड में सबसे ज्यादा मैचेस खेलने वालों में शामिल ब्रायन लारा और सचिन तेंदुलकर में आपके जो सचिन तेंदुलकर हैं जो इंडियन, ये 200 टेस्ट खेल चुके हैं। सचिन तेंदुलकर ने अपनी जिंदगी में 200 टेस्ट खेले हैं, ठीक है, सबसे ज्यादा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों राहुल द्रविड़ जी हैं। राहुल द्रविड़ जो कि आपके मिस्टर वॉल कहे जाते थे, तो राहुल द्रविड़ ने 163 मैच खेले हैं, ठीक है, 163 टेस्ट इन्होंने खेले हैं। और फिर दोस्तों गवास्कर जो टॉप 3 में आते हैं, गवास्कर हैं जिन्होंने, सुनील गवास्कर जिन्होंने 125 टेस्ट मैचेस खेले हैं, ठीक है। तो टोटल 12 प्लेयर हैं इंडिया के, लेकिन उनमें बॉलर देखिएगा दोस्तों तो बॉलर में आपके ईशांत शर्मा और कपिल देव ही हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन और अपने लास्ट के क्वेश्चन पे आते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है जो कि हम कल भी पढ़ चुके थे। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में किस केंद्र शासित राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने को मंजूरी दी गई? तो नन ऑफ the other दोस्तों, पौंडीचेरी में। कल ही हम लोग पढ़ रहे थे कि यहाँ के जो आपके मुख्यमंत्री हैं आपके पौंडीचेरी के, तो पौंडीचेरी के मुख्यमंत्री नारायण स्वामी है ना, नारायण स्वामी ने क्या किया है, त्यागपत्र दे दिया था। और नारायण स्वामी ने त्यागपत्र दिया, और जब कोई भी मुख्यमंत्री त्यागपत्र दे देता है तो उसकी सरकार गिर जाती है, और सरकार गिरने के साथ वहां पर क्या लग जाता है, वहां पर स्टेट इमरजेंसी लग जाती है। दोस्तों इस स्टेट इमरजेंसी को प्रेसिडेंट रूल भी कहते हैं या प्रेसिडेंट राष्ट्रपति शासन भी कहते हैं। स्टेट इमरजेंसी दोस्तों आती है आर्टिकल नंबर 356 में, संविधान के 356 में आती है। और केवल जम्मू कश्मीर एक ऐसा राज्य है जहां पर पहले स्टेट इमरजेंसी नहीं लगती, यहाँ पर दोस्तों पहले गवर्नर रूल लगता है और इसके बाद यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल लगता है। ये इंडिया में केवल एक ही स्टेट, आपका यूनियन टेरिटरी बोल लो अब, या फिर पहले स्टेट बोल लो, तो यहाँ पर केवल पहले एक ही जगह है जहाँ पहले गवर्नर रूल था, बाद में यहाँ पर कौन सा रूल हो गया, प्रेसिडेंट रूल हो गया। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा इसके बारे में। बाकी आपका 356 स्टेट इमरजेंसी इसमें आता है, नेशनल इमरजेंसी दोस्तों 352 में आती है, फाइनेंशियल इमरजेंसी आपकी 360 में आती है, ठीक है, क्लियर है कि नहीं? पौंडीचेरी में अगर बात करेंगे तो अभी हाल ही में पौंडीचेरी की जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थी, कौन दोस्तों, किरण बेदी जी, इनका भी त्यागपत्र लिया गया था। तो लेफ्टिनेंट जनरल किरण बेदी भी, लेफ्टिनेंट जनरल क्या है, लेफ्टिनेंट गवर्नर लेफ्टिनेंट गवर्नर किरण बेदी ने भी अपना त्यागपत्र दिया था। तो इस तरीके से आपकी पूरी तरीके से सरकार गिरी हुई है कहां पर, पौंडीचेरी में। क्लियर हो गया सभी का। ध्यान रखिएगा दोस्तों, कभी अगर पूछा जा सकता है कि पौंडीचेरी में अभी तक कितनी बार स्टेट इमरजेंसी लगी है, तो टोटल अब हो गई दोस्तों शुरुआत से उनकी गठन से लेकर अभी तक 7 बार यहाँ पर स्टेट इमरजेंसी लग चुकी है। तो दोस्तों आज के लिए इतने ही क्वेश्चन है, बाकी हम लोग अपने क्वेश्चन कल भी पढ़ेंगे। कल हम लोग 27 तारीख को अपनी current affairs पढ़ेंगे। आज के लिए दोस्तों इतना ही रखते हैं। और आपकी ये क्लास देखिए इस तरीके से ये सेव होके जाती है और ये आपको एज it is जैसे मैंने लिखा है एनोटेशंस में ही आप लोगों को मिल जाती है। तो दोस्तों आज के लिए इतने रखते हैं, कल हम लोग फिर से एक बार मिलेंगे। आज के लिए इतना ही, जय हिंद।